नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं कि वे कौन सी मुख्य होम्योपैथिक मेडिसिन है जिनका प्रयोग करके हम लोग लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, लिंग का अंदर इरेक्शन प्रॉपरली डेवलप होने के लिए ब्लड सप्लाई का सही से होना बहुत ही जरूरी होता है। अगर आपको संभोग के दौरान सही से इरेक्शन नहीं होता है, अगर आपका इरेक्शन गिर जाता है बार बार, तो कहीं ना कहीं आपका ब्लड सप्लाई में, ब्लड सर्कुलेशन में कुछ प्रॉब्लम है या कहीं ना कहीं कुछ ब्लॉकेज है, कुछ रुकावट है आपका लिंग की नसों में। तो इस समस्या से हम लोग कैसे निजात पा सकते हैं, कैसे हम हमारा लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई को बढ़ा सकते हैं, मैं आज इस वीडियो में आपको ऐसी चार मुख्य होम्योपैथिक मेडिसिन का नाम बताऊंगा जिन मेडिसिन का प्रयोग करके आप अपना लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई को तेजी के साथ बढ़ा सकते हैं, and that too without any side effect. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं Dr. Supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई बढ़ाने वाली जो सबसे मुख्य होम्योपैथिक मेडिसिन है उसका नाम है स्टैफिसेग्रिया। दोस्तों, स्टैफिसेग्रिया इसलिए इतना एक इंपॉर्टेंट मेडिसिन है लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई को बढ़ाने के लिए, क्योंकि आजकल की दौर में जहां पॉर्न एडिक्शन इतना ज्यादा है, चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह वर्ष के बच्चे हस्तमैथुन करना स्टार्ट कर देते हैं और इतना कम उम्र से हस्तमैथुन स्टार्ट करने का कारण से उनकी लिंग की नसें पूरी तरह कुचल जाती है, दब जाती है या वो पूरी तरह सिकुड़ जाती है और जिसका अंदर ब्लड सप्लाई बिल्कुल भी ठीक से नहीं हो पाता है। तो इस कंडीशन के लिए होम्योपैथी में Staphysagria is the best remedy, is the ideal remedy to be thought of. हस्तमैथुन के कारण किसी भी तरह का कैसा भी साइड इफेक्ट क्यों ना हो, Staphysagria is the best remedy. तो स्टैफिसेग्रिया को आपको सिक्स एच पोटेंसी में लेकर आना है और उसका दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम आपको लेना है हर दिन। और इस वीडियो में मैं आपको जो भी मेडिसिन का नाम बताता हूँ, इन सभी मेडिसिन को आपको सुबह दोपहर शाम आपको लेना है और हर दिन लेना है। कम से कम तीन महीने के लिए आपको कंटिन्यू इस्तेमाल करना है। दोस्तों, हमारा अगला जो बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई बढ़ाने वाली, उसका नाम है जिनसिंग। दोस्तों, जिनसिंग को भी आपको सिक्स एच पोटेंसी में लेकर आना है। दोस्तों, जिनसिंग को होम्योपैथिक व्याग्रा माना जाता है क्योंकि जिनसिंग काफी हद तक व्याग्रा जैसी काम करती है और ये मेडिसिन आपका लिंग के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड के लेवल को बढ़ाती है और लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई को बढ़ाने के लिए, लिंग की वेंस को डायलेट करने के लिए नाइट्रिक ऑक्साइड का ही जरूरत पड़ता है। तो जिनसिंग को आपको लेकर आना है, सिक्स एच पोटेंसी में लेकर आना है। ऐसा तो मदर टिंचर हम लोग बोलते हैं, लेकिन इस केस में आपको सिक्स एच पोटेंसी में लेकर आना है जिनसिंग को और उसका दो दो बूंद आपको सुबह दोपहर शाम आपको लेना है। दोस्तों, थर्ड जो बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई बढ़ाने के लिए, उसका नाम है डामियाना और डामियाना को भी आपको सिक्स एच पोटेंसी में ही लेकर आना है। दोस्तों, डामियाना जो है ये टेस्टोस्टेरोन का लेवल को बढ़ाती है। टेस्टोस्टेरोन क्या होता है मेरे ख्याल से ये तो आप लोग जानते ही होंगे। इसको हम लोग पुरुष हार्मोन बोलते हैं, मेल हार्मोन बोलते हैं। यही हार्मोन है जब आपको सेक्स करना होता है तो ये हार्मोन आपका दिमाग में सिग्नल भेजती है, फिर आपका दिमाग जो है वो आपका लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई को तब बढ़ाना स्टार्ट करता है। तो ये हार्मोन अगर कम हो जाए तो आप समझ सकते हैं कि आपका लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई भी कम हो सकता है। तो इस हार्मोन का लेवल का सही होना बहुत ही जरूरी है।
तो डामियाना जो है बहुत ही बढ़िया काम करती है टेस्टोस्टेरोन के लेवल को बढ़ाने में। तो डामियाना को भी आपको सिक्स एच पोटेंसी में ही लेकर आना है और उसका दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम आपको लेना है। दोस्तों, हमारा अगला और जो लास्ट मेडिसिन है जो कि लिंग के अंदर बहुत ही तेजी के साथ ब्लड सप्लाई को बढ़ाता है, उसका नाम है साइडोनिया वल्गारिस। साइडोनिया वल्गारिस को लोग जनरली मदर टिंचर में प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन इस केस में मैं आपको कहूंगा कि साइडोनिया वल्गारिस को आप सिक्स एच पोटेंसी में ही इस्तेमाल करें। ये जो मेडिसिन है इसके बारे में तो मेरे ख्याल से आप लोग जानते ही होंगे। इस मेडिसिन का पूरा का पूरा sphere of action male genitalia पर ही है। ये मेडिसिन पुरुषों की जननांग के अंदर ब्लड सप्लाई को बहुत ही तेजी के साथ बढ़ाती है और हमारा लिंग के अंदर बहुत सारे सूक्ष्म नसें हैं, उस नसों के अंदर ब्लॉकेज अगर बन जाए तो ये ब्लॉकेज को खोलने का काम भी करता है। ये मेडिसिन बहुत ही एक छोटी सी रेमेडी है, एक प्लांट किंगडम की रेमेडी है, लेकिन एक कमाल की रेमेडी है दोस्तों।
तो इसे भी आपको सिक्स एच पोटेंसी में ही लेकर आना है और दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम आपको इस्तेमाल करना है।
तो इन चारों ही मेडिसिन को आपको कंटिन्यू इस्तेमाल करना है, तीन महीने के लिए आपको इस्तेमाल करना है और इन सभी मेडिसिन को आप पाँच पाँच मिनट के अंतराल पर आप लेंगे। इन मेडिसिन को आप डायरेक्ट अपना जीभ पर भी ले सकते हैं या दो चम्मच पानी के साथ मिलाकर भी आप पी सकते हैं। और ये चारों मेडिसिन कोई भी इंसान ले सकता है, जिसको भी प्रॉब्लम है वो खा सकता है ये मेडिसिन। और इसके अलावा Homeopathy में और भी बहुत सारी मेडिसिन है जो कि लिंग के अंदर ब्लड सप्लाई को तेजी के साथ बढ़ाती है। फॉर एन एग्जाम्पल Lycopodium. Lycopodium भी बहुत ही तेजी के साथ काम करता है, बहुत ही तेजी के साथ ब्लड सप्लाई बढ़ाती है लिंग के अंदर। लेकिन लाइकोपोडियम का नाम हमने आपको इसलिए नहीं बताया क्योंकि लाइकोपोडियम Homeopathy की एक बहुत बड़ी पॉलीक्रस्ट रेमेडी है। ये सबको सूट नहीं करेगी, ये सिर्फ उन्हीं परसेंट में सूट करेगी जिनको लाइकोपोडियम का सिम्टम है। और मेरा हमेशा ये मोटिव रहता है कि मैं जो भी मेडिसिन का नाम बताता हूँ आपको, उससे अगर आपको फायदा नहीं हो रहा है तो आपको एटलीस्ट साइड इफेक्ट भी ना हो, तो आप लोग इन मेडिसिन को सेफली इस्तेमाल कर सकते हैं जो मैं आपको बताता हूँ, और उससे आपको फर्क भी पड़ना तय है। मैंने अपना चौदह वर्ष की प्रैक्टिस के दौरान बहुत लोगों को इन मेडिसिन को खिलाए हैं और उनको फायदा होते हुए भी हमने देखा है। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं और अगर इस टॉपिक के रिगार्डिंग आपको मुझसे और कोई जानकारी चाहिए तो इस वीडियो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करिए, आपको वहां पर रिप्लाई दे दिया जाएगा। So thank you very much and have a good day.